सो वेलकम फ्रेंड्स, आज करने वाले हैं हम लोग शॉपिंग, एक वीक की शॉपिंग करने वाले हैं ग्रॉसरी की। तो हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर कितना स्पेंड करना पड़ता है, कितना महंगाई है। जैसे आपको पता है कि inflation भी काफ़ी बढ़ रखा है, तो उसी के हिसाब से हम लोग देखते हैं कि मिनिमम कितना स्पेंड करना पड़ेगा।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैं ग्रॉसरीज़ के हेल्थ बेनिफिट्स भी ऐड करने वाला हूँ, इसीलिए पूरा ये वीडियो एंड तक देखो आप। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग चलते हैं फ्रूट सेक्शन की तरफ और देखते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या है। तो ये है मेरा favourite fruit pineapple and it is very rich source of vitamin C and manganese. ये पड़ेगा हमको ऑलमोस्ट चार Canadian dollar which is two fifty Indian rupees. बात करें ऑरेंजेस की तो वर्ल्ड में ऑलमोस्ट 600 वैरायटीज़ के ऑरेंजेस होते हैं और ये वाला नेवल ऑरेंज है which is again very rich source of vitamin C and it also helps to regulate high blood pressure. अब हम लोग फ्रूट सेक्शन में हों तो बनाना को कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं, बुरा मान जाएगा यार बनाना। आफ्टर ऑल इससे हमें इंस्टेंट एनर्जी मिलती है and it is very rich source of vitamin B, C and potassium. एक के जी का दाम नब्बे रुपये पड़ जाएंगे। आपने तो सुना ही होगा, an apple a day keeps the doctor away. No doubt it is highly nutritious fruit, लेकिन आप इसके साथ जंक फूड भी खाओगे तो भाई डॉक्टर के पास आज नहीं तो कल तो जाना ही होगा। और आपको ये बात जान के बहुत ताजुब होगा कि world wide 7500 varieties of apple पाए जाते हैं। और ये है चार सौ बीस रुपये किलो ग्रेप्स, जिसका कल्टीवेशन आज से करीब 8000 साल पहले स्टार्ट हुआ था। और बात करें मैंगो की तो this is the king of fruits and I can proudly say that India is the leading mango producer in the world. Fruits तो कवर हो गया, अब वेजिटेबल सेक्शन में चलते हैं। दोस्तों फ्रूट्स एंड वेजीज में काफ़ी इंपॉर्टेंट विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर्स होते हैं जो कि हेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। So don't ignore fruits and veggies in your diet. तो दोस्तों कैसा लग रहा है आपको वीडियो? अच्छा लग रहा है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना। और आगे बात करते हैं, मैं जितने भी यहाँ पर वेजिटेबल्स है सबके प्राइस और उसके बाद उनका जो हेल्थ बेनिफिट है वो स्क्रीन पे डिस्प्ले कर दूंगा। आप वीडियो को पूरा एंड तक देखो और आपको ज़रूर, I am pretty much sure कि आपको कुछ ना कुछ नया तो पता चलेगा ही।
तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा वेजिटेबल्स तो कई तरह के हैं, लेकिन कई बार आपको पता नहीं चलेगा कि आपको खाना क्या-क्या चीज़ है। तो मुझे जो समझ में आता है भाई, ये अपना टमाटर लाल लाल, ये हमेशा लेकर जाता हूँ, चटनी वटनी बन जाती है इसकी। और ये खीरे हैं, तीन खीरे तीन डॉलर के, यानी कि एक सौ अस्सी के तीन खीरे, ठीक है। तो एक तो ले लेते हैं, कभी सैलड वैलड में खाने के लिए हो जाता है। और ये देखो दोस्तों, ये है अपना, क्या बता सकते हैं, भिंडी है, ठीक है, पाँच डॉलर का एक पाउंड, एक के जी भी नहीं, ठीक है, भिंडी। और ये झींगे, और क्या क्या है भाई यहाँ पे, झींगे हैं, बैंगन है। बैंगन को दोस्तों यहाँ पर एग प्लांट्स बोलते हैं, ठीक है। और एक, एक चाइनीज़ एग प्लांट होता है जो कि थोड़ा लंबा लंबा रहता है, और जो गोल गोल है वो इंडियन एग प्लांट होता है, ठीक है। ये तो लंबे वाले आपको दिख रहे हैं जो बैंगन, ये चाइनीज़ एग प्लांट बोलते हैं। कद्दू वद्दू के बारे में तो आपको मालूम ही होगा दोस्तों, इंडिया में भी बहुत मिलता है कद्दू, दाल में डाल के खाओ, कैसे भी खाओ। अब चलते हैं हम लोग प्याज लेने। तो ये अनियंस हैं, ठीक है, तो अनियंस के भी यहाँ पर बैग मिलते हैं जैसे गार्लिक की तरह, तो ये भी हम लोग ले लेते हैं एक बैग। और ये तो आप जैसे देख सकते हो स्वीट पोटैटोज़ है, यहाँ पर भी अलग-अलग तरह के वैरायटीज़ के स्वीट पोटैटोज़ हैं। और ये पता नहीं क्या-क्या चीज़ें हैं दोस्तों, अभी भी मुझे बहुत सारा कुछ यूट्यूब कर कर के देखना है कि भाई इसको खाएं कैसे। तो ये देख सकते हैं आप दोस्तों, ये लेटस है जो कि हम लोग सैलेड वैलेड में यूज़ करते हैं। और ये देखो दोस्तों, ये है मिर्ची, पचहत्तर ग्राम मिर्ची पाँच डॉलर की, यानी कि तीन सौ रुपये की। कहाँ हम लोग इंडिया में कॉम्प्लीमेंट्री में ले लेते थे मिर्ची, और यहाँ पे पाँच डॉलर की मिर्ची है। दोस्तों आपको Canada में डाइवर्सिटी तो मानना पड़ेगा। ये देखो पेपर की डाइवर्सिटी, कैप्सिकम की diversity, green, red, yellow, orange, pink भी आ जाएगा कुछ दिनों में। दोस्तों आप जैसे देख सकते हो कि यहाँ पर नींबू में ऑफ़र चल रहा है, कितना बड़ा ऑफ़र है देखो, तीन नींबू लोगे तो two point six seven dollar का, और ये हरे वाले नींबू हैं, और एक लोगे तो एक डॉलर का पड़ता है। दोस्तों मैं अभी तो वेज का सेक्शन कवर कर रहा हूँ, एक बार ये सारे हो जाएं वेज का तो लास्ट में मैंने नॉन वेज को रखा है, और वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है। दोस्तों ये सेक्शन तो कैट्स एंड डॉग्स का है, जो कि मेरे लिए तो कोई से काम का नहीं है क्योंकि मेरे पास कोई यहाँ पर पेट नहीं है। लेकिन Canada में ऑलमोस्ट 53% से ज़्यादा लोगों के पास कैट्स एंड डॉग्स रहता है, और ये, ये मानते हैं कि जो उनके पेट्स है वो इंसानों से ज़्यादा रिलायबल है, और कहीं ना कहीं ये बहुत हद तक सही भी है। तो दोस्तों अब चलते हैं ड्राई फ्रूट्स और कैंडीज़ के सेक्शन में और देखते हैं वहाँ पर क्या-क्या है। डिफरेंट डिफरेंट तरह के ड्राई फ्रूट्स और कैंडीज़ रखी हुई हैं।
तो अभी तो फ़िलहाल कुछ लेना नहीं है और चॉकलेट्स भी है उसके साथ में। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हम लोग कोल्ड ड्रिंक के सेक्शन में आ गए हैं और अनफॉर्चुनेटली इसका कोई हेल्थ बेनिफिट नहीं है, तो आप इसको जितना अवॉइड कर सकते हो अवॉइड करो। तो ये आ गए हम लोग इंटरनेशनल सेक्शन में। गाइस यहाँ पे आपको ready to cook rice, Indian brands के कुछ बासमती राइस और इंडियन स्नैक्स भी मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर चाइना के भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स रहते हैं। तो अब दोस्तों चलते हैं स्नैक्स के सेक्शन में। अब स्नैक्स की बात हो तो हल्दीराम को कैसे भूल सकते हैं। हल्दीराम के यहाँ काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स रहते हैं। इंडिया में भी स्नैक्स के कैटेगरी में करीब 30% मार्केट शेयर हल्दीराम का ही है। पर जो भी ब्रांड हो स्नैक्स का, उसमें हाई अमाउंट ऑफ सोडियम्स रहते हैं, which is not good for health. चाय इज़ लव। मैं तो एडिक्टेड हूँ दोस्तों चाय का। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ अगर आप भी चाय के शौकीन हो तो। तो दोस्तों अगर दाल और मसालों की बात की जाए तो यहाँ पर लगभग हर तरह की दालें मिल जाती हैं और हम लोग को अपने लाइफस्टाइल में, ईटिंग लाइफस्टाइल में दाल को ज़रूर से इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर ये सब तो मौजूद रहते ही हैं। इसके साथ साथ बहुत तरह के विटामिन्स और मिनरल्स लाइक पोटेशियम, मैग्नीशियम और जिंक भी रहता है। ये है मसालों का सेक्शन और यहाँ पर आप देख रहे हो कि जैसे शान के मसाले हैं, तो ये एक पाकिस्तानी ब्रांड है और का ये काफ़ी अच्छा ब्रांड है, और तो मैं यूजुअली यही यूज़ करता हूँ। अब चलते हैं हम लोग डेयरी सेक्शन में और ये देखते हैं यहाँ पर क्या है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो कि यहाँ पर तो कर्ड्स के काफ़ी सारे वैरायटीज़ हैं। ये नानक का दही आता है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी रहती है और उसी का पनीर भी मिल जाएगा आपको। और बटर, फिर उसके बाद चीज़, काफ़ी सारे यहाँ पर वो प्रोडक्ट्स रहते हैं डेयरी के। दोस्तों ये मिल्क का सेक्शन है, तो मिल्क में मैं जनरली 4 लीटर वाला ये जो आपको डब्बा दिख रहा है वो लेकर जाता हूँ। तो दोस्तों अब चलते हैं हम बेकरी सेक्शन की तरफ और देखते हैं यहाँ पर कौन-कौन से ब्रेड है। तो ये दोस्तों एक वाइट ब्रेड है जो कि काफ़ी कॉमन है। तो आपको मोस्टली यहाँ पर वाइट ब्रेड, ब्राउन ब्रेड और मल्टीग्रेन ब्रेड्स मिल जाते हैं 2 से 4 डॉलर के बीच में। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं हम लोग लास्ट सेक्शन की तरफ, मीट, पोल्ट्री और सी फूड के सेक्शन में। सो, दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पर तो Canada में 2021 के सर्वे के अकॉर्डिंग यहाँ पर 87% जो लोग हैं वो ओमनीवोरस हैं, यानी कि वो मीट, डेयरी और वेजिटेबल्स खाते हैं। वहीं दूसरी तरफ सिर्फ 10% ही ऐसे लोग हैं जो कि सिर्फ वेजिटेबल बेस्ड डाइट खाते हैं।
So meat and poultry are the great source of protein guys. They also provide lots of other nutrients your body needs like iodine, iron, zinc, vitamins, especially B12 and essentially fatty acid. So it's a good idea to eat meat and poultry every week as a part of your balanced diet. और अगर नहीं भी खाते हो तो वेज में भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, आप वो भी ऑप्ट कर सकते हो। तो दोस्तों अब देखते हैं सी फूड सेक्शन में क्या है। तो यहाँ सी फूड्स में लोग ज़्यादातर सैलमन, लॉबस्टर, क्रैब और श्रिम्प खाते हैं और ये काफ़ी बड़ी मात्रा में बाहर एक्सपोर्ट भी होता है। करीब 120 कंट्री में यहाँ के जो सी फूड्स है एक्सपोर्ट किए जाते हैं। ये भी कई तरह के यहाँ पे फ़िश हैं। ये तिलापिया है, पता नहीं, आ, मैंने कभी ट्राई नहीं किया। और यहाँ पे क्रैब्स वगैरह भी रखे हुए हैं, तो वो भी मैंने आज तक कभी ट्राई नहीं किया। बस मैंने अभी तक सिर्फ चिकन ही ट्राई किया है यहाँ पे। और ये ऑयस्टर्स हैं और भी पता नहीं लोग कैसे इसको खाते हैं, कैसे कंज्यूम करते हैं, लेकिन मुझे तो आइडिया नहीं है। आपको बस मैं दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर क्या-क्या सी फूड्स हैं। अगर आपको रेसिपीज <laughs> जाननी है इनकी तो आपको दूसरे यूट्यूब वीडियोस चेक करने पड़ेंगे। मुझे इसके बारे में कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है, आप बस देख लो यहाँ पर क्या-क्या है। ये लॉबस्टर है। दोस्तों लास्ट में ये देखते हैं एग्स, जिसमें थर्टी एग्स रहते हैं और ये 9.49 का पड़ रहा है। तो गाइज़ अब हम लोग सारे सामान का बिलिंग करते हैं। यहाँ पर आप दो तरह से बिलिंग कर सकते हैं। पहला कि आप सारे सामान को खुद ही जाकर स्कैन करो वहाँ और स्क्रीन में पूरा प्राइस डिस्प्ले हो जाएगा। सारे सामान स्कैन करने के बाद आप क्रेडिट या डेबिट कार्ड से वहीं पे पे कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन तो कॉमन है, जैसे कि आप कैशियर के पास ले जा सकते हो अपने पूरे सामान और वहीं पे सब कुछ वो आपका कर देगा, बस आपको पैसे देने पड़ेंगे। तो ये दोस्तों मैं यहाँ पर सेल्फ चेकआउट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं अपने सारे सामान जो है वो स्कैन करूँगा एक एक करके और फाइनली मैं यहीं से एक मशीन लगी रहती है वहीं से क्रेडिट या डेबिट कार्ड से पे कर दूँगा। तो दोस्तों होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि इसी तरह के कंटेंट आपको मिलते रहें।